वहीं विधानसभा में बुधवार को AIIMS का मामला गूंजा। इस मामले को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष के सदस्यों के बीच तकरार भी हुई। इस दौरान सीएम जयराम ठाकुर को हस्तक्षेप करना पड़ा। सीएम ने सदन में कहा कि बिलासपुर के कोठीपुरा में AIIMS बनेगा और इसके लिए केंद्र सरकार ने सैद्धांतिक रूप से एक हजार तीन सौ इक्यावन करोड़, करोड़ रुपए स्वीकृत किए हैं। उन्होंने कहा कि सरकार इस मामले पर चिंतित है और विपक्ष पर टिप्पणी करने की बजाय वो जल्दबाजी में है। तो वहीं कांग्रेस विधायक दल के नेता मुकेश अग्निहोत्री ने पूछा कि AIIMS का जिक्र बजट भाषण में है तो प्रश्न के उत्तर में क्यों नहीं है। तो आपको बता दें कि विधानसभा में AIIMS का मुद्दा बीते दिनों उठा और साथ ही इस दौरान विपक्ष ने कहा कि AIIMS जिसका शिलान्यास करने के लिए यहां पर खुद प्रधानमंत्री आए थे, उसका निर्माण कार्य जो है वो कब से शुरू किया जाएगा। लेकिन अब, अब सीएम जयराम ठाकुर ने इसको लेकर कहा है कि AIIMS का निर्माण जरूर होगा, जल्द होगा और इसके लिए सैद्धांतिक रूप से केंद्र की ओर से एक हजार तीन सौ इक्यावन करोड़ रुपए मंजूर भी कर दिए गए हैं। जहां गत दिवस प्रदेश कांग्रेस एससी सेल के प्रदेशाध्यक्ष सुरेश कुमार ने प्रोमिला पर आरोपों की झड़ी लगा दी थी, तो वहीं आज प्रोमिला ने पत्रकार वार्ता कर सुरेश के साथ कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पर भी निशाना साधकर उनको नोटिस देने और मानहानि का दावा करने की बात तक कह डाली। पत्रकारों से बातचीत करते हुए प्रोमिला ने कहा कि उनके ऊपर जो भी आरोप लगाए जा रहे हैं वो सभी झूठे हैं और उन्होंने कभी भी तबादलों से पैसे नहीं कमाए। उन्होंने कहा कि उनकी संपत्ति की जांच वो ईडी या एफबीआई से भी करवाने को तैयार हैं, लेकिन सुरेश और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष को भी अपनी संपत्ति की जांच ईडी से करवानी होगी। प्रोमिला ने कहा कि उनका निष्कासन पार्टी के संविधान के खिलाफ किया गया है और पार्टी से लोगों को निष्कासित करके पार्टी को कमजोर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि पार्टी प्रदेश अध्यक्ष एक तरफा ही फैसला लेने में लगे हुए हैं।
मुझे जो ट्रांसफ़र माफिया के बारे में संलिप्त कहा गया है, मैं उनको कोर्ट में नोटिस, कोर्ट से वकील से नोटिस दिला रही हूँ और मैंने ऐसे गलत काम बिल्कुल नहीं किए। ये लोग खुद ही इन कामों में संलिप्त रहे हैं, इन्होंने खा के किसी का नहीं दिया है, जिसके पुख्ता प्रूफ मैं मीडिया में दे चुकी हूँ। और मैंने ऐसे किसी, किसी से कुछ खाया नहीं है, बोर्ज विधानसभा क्षेत्र के वापस नहीं किया हो।
और HIMACHAL विशेष में फिलहाल बस इतना ही। आप देखते रहिए Khabrain Abhi Tak. नमस्कार।